तो कैसे हैं आप लो वल्कम बैक तो यूर वन चैनल स्टेडी मोर विद दीपा ग्यादा वल्कम तु दी डेली हिंदू न्यूस एंड एडिटूरियल अनालिसस ऑफ जून 15 तुछ आज है 15 जून 2020 और है मंडे तो मंडे का दा हिंदू न्यूस पेपर पूरा कंप्लीट सब्सक्राइब सब्सक्राइब पर daily business पर आपको notes मिलते हूं जैसे कि आप मैं आप बताता रहता हूं कि हम यहाँ पर दोनों टैप के analysis करते हैं एक detail वाला एक short वाला हमारा दाहिंदू पूरा detail analysis है तो आप यहाँ पर यह देख सकते हैं उसके बाद यहाँ पर हम लोग 10 minutes में भी cover करते हैं तो 10 minutes वाला भी जाते हैं तो जॉइन कर लेना इसका link description में provide करा दूँगा टेलिग्राम का link description में जाकर join कर लो ठीक उसके बाद यहाँ पर देखते हैं सबसे पहले अपनी news क्या है जो pandemic में है pandemic के time पर महामारी time पर जो यहाँ पर अपाहीज लोग है वो अभी भी invisible है उनको भी अंदेखा कर जा रहा है हमेशा की तरह है जैसा अभी तक होता आया है ठीक है उसके बाद यहाँ पर यह एक news है कि जो इंडिया के cases है इंडिया में COVID-19 ने cases है वो बहुत तेजी से बढ़ते जा रहे हैं बहुत ही जादे तेजी से बढ़ रहे हैं रोज 11,000 case निकलना हो 300 death हो रही है daily basis पे जहां से पूछ सकते हैं ठीक है और भी बहुत सारी bodies है जिनके बारे में जानना आपके लिए बहुत साथ है जरूरी जो daily basis पे न्यूस पेपर पर आती है वो सारी चीज़े हम लोग telegram पे डिसकस करते हैं तो चलते हैं telegram चैनल पर और उसके बाद देखते हैं आपर ICMR के बा Department of Health Research Ministry of Health and Family Welfare के द्वारा ठीक है उसके बाद यहाँ पर थोड़ी बहुत और जान लेते हैं क्योंकि यहाँ पर चीज़ें इंपोर्टन जाती है जो headquarter वगेरा है इन चीजों के वह जाले तक पूछे जाते हैं तो यहाँ पर formation 1911 में 1949 मेंस का नाम बदल का ICMR करा गया जो टेस्टिंग है उसको बढ़ा देनी चीए capital यानि की न्यूडली में क्योंकि न्यूडली में अभी अर्विंद के जरिवाल ने हैं जो 6CM है हाँ पर तो उन्होंने क्या कर दिया था जो cases हो ड्रॉप कर दिये थे टेस्टिंग तो टेस्टिंग को बढ़ाने के लिए का सब्सक्राइब कर दिया है कि हाँ पर जो शॉर्टेज है आई से यू बेट्स की और वेंटिलेटर से उसको बढ़ाया जाए क्योंकि आने वाले टाइम में महाबारी और बढ़ने वाली है ICMR बहुत बार न्यूज में तो आपको याद रखना ICMR के बारे में भी बहुत सारी RWA के Full Former Residential Welfare Association ठीक है RWA ये एक Non-Governmental Organization है जो की रिप्रेजेंट करती है Interest of the Residence यानि कि कि किसी एक पर्टिकुलर सिटी में पर्टिकुलर शहर में अगर कोई बंदा रह रहे हैं कोई लोग रहे हैं तो उनका इंट्रेस्ट किस चीज में है तो उनका इंट्रेस्ट जो है व market associations हैं उनको stores जो हैं अपने stores उनको open रखने चाहिए तो यहां पर यह CIT का कहना एक्स यानि कि इसके फॉल फॉर्फार्म क्या है Confederation of All Indian Traders और All India Traders जो व्यापारियों होता है उनका समूझ जो संगटन होता है उनके लिए यहां पर यह body बनाई गई है तो उसके बारे में ब प्रेजेंट करती है जो dominant करी जाती है यहां पर व्यापारियों उनके लिए और जो 1990 में इसे constitute करा गया उसके बाद यहां पर इसका headquarter हमाले important हो जाता है CIT का headquarter है New Delhi में New Delhi कहां पर व्यापार भवन में यहां पर इसका headquarter है ठीक और यहां पर क्या क्या आ जा रहा है कि जो इ अच्रीके से assistance provide करा जाये उसको अच्छी तरीके से assist करा जाये उसके bu favourite से ताकि इसके बाद यहाँ पर seminars, conference, lectures को यहाँ पर provide कराती है, इसका mission यह है कि इसको provide करा है ताकि जो अच्छी तरीके से knowledge, trading community ले सके, अगर trading community अच्छी तरीके से knowledgeable होगी, then वो consumer को अच्छी तरीके से trade करेगी, फिर वो क्या होगा consumer, fully satisfaction के साथ अपनी चीजों को consume कर सकेगा, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं, आगे, जो है, इसका main role क्या है, बहुत जादे important role play करा है, केट ने, आप देख सकते हो, इस वएस से यहाँ पर बहुत important हो जाती है हमारे लिए, तो आपको लिए बहुत जादे important है, इसके बारे है पढ़ना, तो replacement of sale tax, यहाँ पर sale tax को replace करा है, वैड से, ठीक है, value added tax है, इसी body ने, उसके बाद इसका कहा role हुआ, GST को यहाँ पर process में लाया, इंडिया में, उसके बाद direct tax code in country को यहाँ पर, इसमें भी role है इसका, और carriage, यहाँ पर rules of carriage, road act, road act में जो carriage, यानी समानी दर्द सो दर जाता है, उसके rules के ओपर यहाँ इसका role है, retail trade में भी role है, उसके बाद हाँ पर इसका सारी जगा पर, इत्ती सारी जगा पर, आपर role है, इस विए से हमाली important हो जाता है, जरूर इसके cover कर लेना है, आपको ready-made notes मिल रहे हैं, तो आपको कोई जादा मैनत करने की ज़रूरत नहीं है, आपको news पर पढ़ना है, जो notes वगरा है, वो आप देख सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर एक news है, कि micro small medium enterprises जो है, उनको जो demand जो कम हो गई है, lockdown की वज़े से, उसकी वज़े से वो जादा production नहीं कर पा रहे हैं, तो यहाँ पर उनको wait करना पढ़ेगा, उसके उपर है article, उसके बाद हमारा editorial पर बात कर करेंगे, यहाँ पर कुछ बात नहीं हो रही है, वो ही बात हो रही है, उसका amendment करके उसी चीज़ के बात हो रही है, कि अच्छी तरीके से दोनों को situation को निभा के चलना चाहिए, जो इंडिया नेपाल है, उसको अच्छी तरीके से अपनी ties इंप्रूफ करने जैसे पहले थे यह वाला अर्टिकल हमारे लेगे, यह वाला अर्टिकल important है, जो कि anti-discriminational law के है, इसमें हमारे सिर्फ important आर्टिकल 15, आर्टिकल 15 के बारे में हम पूरी बाते जानेंगे कि आर्टिकल 15 है क्या तो उसके लिए notes पे चलना पड़ेगा, आपको PDF के लिए टेलिग्राम ज़रू लेकर caste को लेकर, sex को लेकर, इन सब को लेकर कोई यहां पर भेदबाप पैदा ना कर जाए, समारे seven fundamental rights जिसमें से जो six fundamental rights वो working में है, वो कौन-कौन से right to quality, freedom, exploitation, right to freedom of religion, cultural and educational rights, उस पर constitutional remedies, features and provisions क्या है, article 15 के वो यहां पर वही है, जैसे ही मैंने आपके बताया, इसके जो religion, caste, race, sex है, इन सब के against discrimination, against जो भेदबाब नहीं होने चाहिए, और इसका second provision क्या कहता है, जो shops, restaurants, public hotels और उसके बाद places of public entertainment, यह सारी जो जगह है, यहां पर भी इसको लेकर कुछ भी discrimination नहीं होना चाहिए, साथी साथ roads, places, public resorts, यह सब को भी maintenance पर रखना चाहिए, हाँ पर कहीं भी इ इन exception में भी रखे गाए है, हाँ पर जो non-discrimination में रखे गाए है, ठीक है, वो क्या के रखे गाए है, जो women's है, और children है, उनको अच्छी तरीके से चीज़े प्रोवाइड गराई जाए, और education दी जाए, चिल्रन को, उसके बाद यहाँ पर schedule class और schedule tribes को अच्छी तरीके से सार distribution वगरा दिया जाए, ठीक है, तो उसके बाद यहाँ पर अब देखते है, अपने news article और उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर यह एक GST की बात हो रही है, GST में जो जो भी अगर आप collect कर रहे हो, तो यहाँ पर यह का जा रहा है, जो center और state और दोनों को मिलके काम करना चाहिए state यहाँ पर कहा रहा है कि center से आप पैसा को आपको पैसा देना चाहिए, आपर support करना चाहिए, फिसकल सपोर्ट करना चाहिए, उसके बाद यहाँ पर public transport save during COVID-19 से article है आपर, कि जो हम लोग अगर चले है, अगर train वगरा में, तो चीजों को अच्छी तरीके से tackle करना चाहिए, sanitizer लगा, हाथ में sanitizer होना चाहिए, और sanitize करके चलना चाहिए, किसी चीज़ को छूनी नहीं चाहिए, ठीक है, पोल्स वगरा नहीं चूने चाहिए, और अगर आप चूते भी हो, तो अच्छी तरीके से sanitize करके चले है, और यहाँ पर जो measure है, वो क्या है, कि अगर जो employment वगर, employee है, staff वगरा है, उनको अच्छी तरीके से बार-बार hand grips को साफ करते रहें चाहिए, train के एक कोनी से दूसरे कोने में चलते रहें चाहिए, हमेशा, उसके बाद यहाँ पर bus वगरा है, उसको भी हमेशा हमें clean करते रहें चाहिए, ठीक है, उसको लेकर बात हो रही है, और यह ठीक है, death कम हो रही है, उसके उपर यह article है, ठीक है, तो उसके बाद यहाँ पर last article यह है कि इंडिया और चाइना के बीच में जो border का issue चलता है, वो बहुत पहले जो चली रहा है, लेकिन जो पहली बार जो fire हुई थी, firing का हुई थी पहली बार वो हमाले important हो जाता है, 1967 में य